Hello students, welcome back to my channel Sehrish Institute. So आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं TMA and practical file से रिलेटेड जो डिटेल्स बताने वाली हूँ। सो सबसे पहले TMA से शुरू करेंगे। TMA आप लोग का उसका फुल फॉर्म होता है ट्यूटर मार्क असाइनमेंट। तो ये आप लोग को एक तरह से इसका 20% आप लोग की थ्योरी एग्जाम में ऐड किया जाता है, तो बनाना आप लोग के लिए कंपलसरी है TMA, ठीक है। अभी सबमिट करवाने का आप लोग के पास टाइम है 31 जनवरी, 31 जनवरी से पहले पहले आप लोग के पास टाइम है सबमिट करवाने का अपना TMA। अगर आप लोग ने अभी तक नहीं बनवाया है NIOS वाले स्टूडेंट्स ने, तो फटाफट से अपना TMA बनवाकर 31 जनवरी से पहले पहले ऑनलाइन भी सबमिट कर सकते हैं। अगर ऑनलाइन आप लोग का सबमिट हो रहा है तो आप लोग ऑनलाइन कर लीजिए। इन केस अगर कुछ टेक्निकल इशूज़ होते हैं या एरर लिख कर आता है, इनवैलिड या कुछ ना कुछ इशूज़ अगर ऑनलाइन आप लोग को TMA submit करवाने में होता है, तो आप लोग अपना ऑफलाइन तरीके से, मतलब अपने स्टडी सेंटर पर जा करके भी अपना TMA submit करवा सकते हैं। क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों को इसमें इशू जो है, काफ़ी सारे बच्चों का निकल के आता है कि मैम TMA online submit कर रहे हैं तो मैम एरर लिख कर आ रहा है या TMA submit हो नहीं रहा, पूरा प्रोसेस होने के बाद TMA accept नहीं कर रहा है, जो भी रीज़न है, whatever reason behind that, तो आप लोग उसका सॉल्यूशन डायरेक्टली यही है कि आप लोग जाकर ऑफलाइन अपना अगर स्टडी सेंटर पर सबमिट करवा सकते हैं तो जाकर अपना ऑफलाइन तरीके से स्टडी सेंटर पर अपना TMA submit करवा लीजिएगा, ठीक है। और इसमें टोटल आप लोग के 6 क्वेश्चंस होते हैं। क्वेश्चन पेपर आप लोगों को कहाँ से मिलेगा TMA का, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। उस लिंक पे सिंपली आप लोग को क्लिक करना है। आप लोग के सामने जो पेज ओपन होगा उसमें आप लोग की लाइन से बहुत सारे TMA आ जाएंगे। सबसे पहले आप लोग को अपना क्लास देखना है। सेकेंडरी मतलब होता है 10th class और सीनियर सेकेंडरी होता है 12th, ठीक है। तो अगर आप लोग 10th के हैं तो सेकेंडरी वाले ब्लॉक में जाइएगा और अगर आप लोग 12th के हैं तो सीनियर सेकेंडरी में जाइएगा। सीनियर सेकेंडरी जैसे एग्जाम्पल लेके बताऊँ, सीनियर सेकेंडरी में आप लोग जाएंगे तो वहाँ पर आप लोग का जो क्वेश्चन पेपर होगा, बस सिंपली आप लोग को अपना सब्जेक्ट देखना है, सब्जेक्ट कोड मैच कर लीजिएगा, सिंपली उस पर क्लिक करेंगे, आप लोग के सामने जो क्वेश्चन पेपर PDF form में ओपन हो जाएगा, वही आप लोग का क्वेश्चन पेपर होगा। उसका आप लोग को प्रिंट आउट निकाल के अपने TMA file में अटैच करना होगा। टोटली TMA कैसे बनता है, कैसा दिखता है, उसके लिए मैंने अलग से वीडियो अपलोड कर रखा है, वो जाकर आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। TMA के रिगार्डिंग अगर आप लोगों को कुछ भी डाउट है, कुछ पूछना हो, तो वो सारी चीज़ें उसमें मैंने उस वीडियो में दिखा रखा है, तो आप लोग मेरे चैनल पर जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ तक तो हो गई TMA की बात। दूसरी बात ये कि अगर आप लोग को TMA बनवाना हो तो आप लोग इस दिए गए स्क्रीन पे जो आप लोग को नंबर दिख रहा है, इस दिए गए नंबर में मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। इस नंबर पर मुझे कॉल मत करिएगा, व्हाट्सएप करिएगा, फिर उसके आगे का जितना भी प्रोसेस है आप लोग को वहीं व्हाट्सएप पर समझा दिया जाएगा, ठीक है। अगर आप लोग को TMA बना हुआ पूरा चाहिए तो आप लोग का पूरा TMA बनाकर आप लोग के घर तक पहुंचवा दिया जाएगा। फिर वहां से आप लोग को सिंपली अपना ऑनलाइन सबमिट करना हो, ऑफलाइन सबमिट करना हो, वो आप लोग की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। इसी तरीके से सेम एज अगर <clears throat> practical file की बात किया जाए तो अगर आप लोग को अपनी PRACTICAL FILE बनवानी हो तो भी यही सेम प्रोसेस है। इसी नंबर में मुझे व्हाट्सएप करके आप लोग अपनी PRACTICAL FILE भी बनवा सकते हैं। PRACTICAL FILE क्या होती है, सिंपली आप लोग को ये TMA तो आप लोग को 31 जनवरी से पहले सबमिट करवाना होगा। ये एक तरह का आप लोग का असाइनमेंट है जो कंपलसरी होता है, ठीक है। इसके 20% मार्क्स ऐड किए जाते हैं आप लोग के एग्जाम में।
दूसरी चीज़, अब प्रैक्टिकल की अगर बात किया जाए तो प्रैक्टिकल आप लोग को PRACTICAL FILE तभी सबमिट करनी होती है जिस दिन आप लोग का उस सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल होता है, ठीक है। जब आप लोग के फॉर एग्जांपल प्रैक्टिकल एग्जाम्स जब मार्च में आप लोग के शुरू होंगे, ठीक है, तो या आप लोग किसी भी ईयर के बच्चे हो, कभी मतलब अभी फ़िलहाल आप लोग की 2022 पब्लिक एग्जामिनेशन जो मार्च अप्रैल के होने वाले हैं उनके लिए वीडियो लेकर आई हूँ। लेकिन अगर आगे किसी साल में आप लोग ये वीडियो देख रहे हो या जब भी आप लोग का एग्ज़ाम होने वाला हो, ठीक है, चाहे अक्टूबर सेशन वाले हो आप या कोई भी हो, सबके लिए सेम वीडियो, सबके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप लोग को <clears throat> PRACTICAL FILE के लिए सिंपली जिस दिन आप लोग का जिस सब्जेक्ट का फॉर एग्जांपल होम साइंस का प्रैक्टिकल है, ठीक है, तो होम साइंस वाले प्रैक्टिकल के दिन जब आप लोग अपना प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम देने जाएंगे उसी दिन आप लोग को अपने PRACTICAL FILE लेकर जानी होगी होम साइंस की सबमिट करवाने के लिए। जिस दिन जिस सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा उसी सब्जेक्ट की PRACTICAL FILE साथ में लेकर जानी होगी अपने एग्ज़ाम सेंटर पे और वहीं आप लोग को सिंपली सबमिट करवानी होगी, ठीक है। इसकी कोई फिक्स डेट नहीं है, जिस दिन आप लोग का एग्ज़ाम होता है उसी दिन आप लोग को सबमिट करवानी होती है, ठीक है। तो PRACTICAL FILE भी आप लोग के लिए इसी तरह कंपलसरी होती है। PRACTICAL FILE आप लोग को बनानी होती है और ले जाकर सबमिट करवानी होती है। ऑल राइट, तो आप लोग का TMA and practical दोनों के बारे में मैं ये वीडियो इसलिए लेकर आई हूँ ताकि जो न्यू स्टूडेंट्स हैं, जो नए बच्चे हैं NIOS में, कई बार उन्हें समझ में नहीं आता कि PRACTICAL FILE क्या है, TMA file क्या है, कब सबमिट करना होता है, क्या प्रोसेस होता है। तो मेरे इस चैनल पर आप लोग को सारी डिटेल, सारी बेसिक चीज़ें जो है मैंने अलग से प्लेलिस्ट भी लगा रखी है न्यू स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली, तो वो वीडियो आप लोग जाकर देख सकते हैं, आप लोग के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। सो स्टूडेंट्स, I hope जो न्यू स्टूडेंट्स हैं NIOS में उनके सारे डाउट्स जो हैं क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर कुछ डाउट रह जाता है, कोई चीज़ समझ में ना आए, तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही साथ हाँ, अगर आप लोग को मेरी ऑनलाइन क्लास में ज्वाइन होना है तो भी सेम इसी नंबर पर मुझे व्हाट्सएप करिए मेरी ऑनलाइन क्लासेस में ज्वाइन होने के लिए। फ़ीस बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत ही कम फ़ीस में आप लोग को अच्छी से अच्छी चीज़ें प्रोवाइड कराई जाएंगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो, चैप्टर समरी हो, चैप्टर एक्सप्लेनेशन हो, लाइव क्लासेस होती हैं, बहुत ज़्यादा फीस भी नहीं लगेगी आप लोग की और अच्छे से अच्छी तैयारी आप लोग की एग्ज़ाम की करवा दी जाएगी। सो आप लोग जो है अगर ऑनलाइन क्लासेस में मेरी ज्वाइन होना चाहते हैं तो मैं ही आप लोग को ऑनलाइन क्लासेस में पढ़ाऊँगी। सो स्टूडेंट्स, मुझे इस दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप ज़रूर करिएगा, कॉल मत करिएगा, डायरेक्ट व्हाट्सएप करिएगा। कई बार कॉल जो है पिक नहीं हो पाता तो व्हाट्सएप पर आप लोग का रिप्लाई आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है। सो चलिए स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू अपडेट के साथ। बाकी टाइम टू टाइम सारी इन्फॉर्मेशन, सारी अपडेट्स मेरे चैनल पे आती रहती हैं। सो अपडेट्स लेते रहने के लिए फटाफट से मेरे चैनल के साथ जुड़ जाइए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के बगल में ही एक बेल आइकन भी है, उसे ज़रूर क्लिक करिएगा ताकि जब मैं वीडियोस डालूँ तो आप तक जो है मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन पहुँच जाए। वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक करिएगा, वीडियो को और भी NIOS के स्टूडेंट्स के साथ शेयर करिएगा, कुछ डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। सो चलिए स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए stay home, stay safe, take care of your health and immunity, and thanks for watching, and don't forget to subscribe my channel and share my video. Thank you.